दोस्तों नमस्कार अपने चैनल पे में वीजे प्रकास आपका हार दिक स्वागत करता हूँ यह वीडियो बहुत ही महतुपूर्ण है अगर जिंदकी की सारी चीनताओं सभी समस्याओं से पूरी तरह से मुक्त होना चाहते हैं तो लाश्ट तक वीडियो को जरूर देखें गरंटी है इस वीडियो को सुनने के बाद बहुत बरा परिवरतन महसूस करेंगे अपनी लाइ जीवन का हम बहुत सारे सवालों के जवाब ढूरने का प्रियतने करते हैं लेकिन अधिकांस मामले में प्रियतने बिफल ही रहते हैं दोस्त भगवत गीता एक ऐसा गरंथ है जो हमें उस मुकाम पे ले जाती है जो हमारे मार्ग दरसन मुलियों और अदरसों का सबसे बहतर स्रोत हो सकता है यह गरंथ है आत्मा के सारे रहस्यों को जानने और जीवन के सभी महतुपूर्ण मुद्दों के समधान करने में काफी मदद करता है दोस्त स्री कृष्म द्वारा दी गई सिक्षाओं पे अमल करके कोई भी अपना जीवन बदल सकता है, बेहतर बना सकता है, भगवत गीता का ग्यान किसी भी इंसान के बेर्थ की चिंताओं को खत्म कर सकता है, गीता का ग्यान मन के हर परसानी और असांती को खत्म कर देता है, इतिहास के सबसे बड़ा ग्यान का खजाना भगवत गीता ही है, उसमें स स्रिष्टी के सबसे बड़े मोटिवेशनल स्विकर स्री कृष्ण द्वारा दिया गया ग्यान है। जिसे कोई भी इंसान बड़े आसानी से फॉलो करके अपने जिंदगी में वो सब कुछ पास सकता है जो पाना चाहता है। चाहे खुसी पाना हो, चाहे सफलता पानी हो, चाहे अपने जिंदगी को बेहतर बनाना हो या चाहे मेनेजमेंट सिखना हो। दोस्त इनसान सबसे अधिक फ्यूचर को लेकर चिंताएं करता है। कुछ ऐसी घटनाए घटित हो जाती है उसके जीवन में, जिससे वह अंदर से पूरी तरह से तूट जाता है। कभी कभी तो वह अपने ही हाथों से अपने ही जीवन लीला खत्म कर लेने के बारे में सोचने लगता है। वह सोचने लगता है कि यह सब कुछ आखिर मेरे साथी क्यों होता है, जबकि यह उसे भी पता होता है कि कुछ भी चिंता कर लेने से परिणाम कभी नहीं बदलेगा, परिणाम जब भी बदलेगा तो समधान धूरने से बदलेगा। दोस्त स्री कृष्ण कहते हैं जो भी होता है वह अच्छे के लिए ही होता है, फिर भी इस बात के मर्म को हर इनसान नहीं समझ पाता और वह बेर्थ की चींताओं में डूप जाता है, जबकि जिससे हम समस्या समझते हैं आने वाले वक्त में वही हमारे लिए बरदान बन ज जासे अधिकतर लोग समस्याओं में ही उलजके रह जाते हैं, यहां मैं एक छोटा सा इस्टोरी सेर करना चाहूँगा जिसमें बहुत बड़ा रहस से छुपा हुआ है, दोस्त इस दुनिया में कुछ भी अच्छा या बुरा बीना किसी कारण के नहीं होता, एक गाउं में एक गरीब औरत रहती थी, उसका एक बच्चा था, जो हर तरह से बिलकुल स्वस्थ था, लेकिन एक दिन किसी एक्सिडेंट के वजह से उस बच्चे के हाथ की एक उंगली कट गई, वह औरत उस घटना से बहुत दुखी हुई, वह सोचने लगी कि यह अपरिया घटना मेर से ही क्या दुस्मनी थी, मैंने उनका क्या भी गारा था, जो इस तरह के दुख उन्होंने मुझे ही दिये, अभी इस बच्चे की पूरी जिंदगी पर ही है, और बच्चपन में ही इसके उंगली काट के इतना बरा दुख दे दिया, धिरे धिरे समय बित्ता गिया, एक बा हुआ था, वो अपने गंतब्बे पे जाके, जैसे ही उस बच्चे की बली चरहना चाहा, उसी वक्त उसे उसके गुरू की बातें याद आ गई, कि जीस बच्चे का भी तुम बली चरहोगे, उसके सभी यंग पूरे और सही सलामत होने चाहिए, उस मयाबी राक्षस को कारण के नहीं होता, उस वरत के सबसे बड़ा दुख का कारण था, अपने बच्चे के हाथ का उंगली कटना, इससे लेकर वो हमेसा चिंती तिरहती थी, और समय का चकर देखिए, अगर उसका उंगली नहीं कटा होता, तो उस दिन उसकी जान चली गई होती, उंगली का कट उसके लिए बरदान बन गया, दोस्त, जमा भारत का जुद आरंभ होने वाला था, तो अरजुन बहुत अधिक चिंतीत रहने लगे, कि मेरे गुरू और पितामह भिस में, मेरे सभी भाई, मित्र, रिस्तेदार इस जुद में मारे जाएंगे, और ना जाने कितने बेकसूर लोग भी इस जुद में मारे जाएंगे, इस सस्तिनापुर की रोनक ही खत्म हो जाएगी, सब कुछ बरबाद हो जाएगा, और इस जुद में, अगर मैं जीत भी गिया, तब उस जीत का मतलब ही क्या रहेगा, जिसमें मेरे हाथों से मेरे अपने ही मारे गए हो, तब स्री क आज नहीं तो कल मिती ही जाएगा, और जो अभिनासरी आत्मा है, वह कभी भी मर नहीं सकती, नश्ट नहीं हो सकती, तुम किस बात के लिए चिंता और दुख करते हो, जो एक दिन नश्ट होने वाला है, मितने वाला है, मरने वाला है, उसकी चिंता करके या दुख करके जो नश्ठ हो ही नहीं सकता उसकी चिंता करने की जरूरत ही क्या है। परिस्थिती को तुम चाहे जैसे देखो तुम्हारी चिंता करना बिल्कुल बेर्थ है। जो ब्यक्ति जितना अधिक चीजों को नियंतरन करने के कोसिस करेगा या जितना प्रियास करेगा कि जिन्दगी बिल्कुल मेरे हिसाब से चले जो मैं चाहता हूँ मुझे बस वही मिले और जो चीजे मैं नहीं चाहता हूँ ओ चीजे मेरे जिन्दगी में कभी आये ही नहीं उस ब्यक्ति को सबसे अधिक चिंता और तनाव का सामना करना परेगा। क्योंकि है जिंदगी एक बहते हुए पानी की तरह है। और उसी पानी में दो तीन के बह रहे हैं। उसमें एक तीन का आनंद लेता हुआ पानी के लहरों के साथ बह रहा है। पानी जहां जा रहा है उसके बहने में वो सात दे रहा है। अब तिनका बेचारा पानी के बहाव के साथ लर रहा है, किनारों से, पत्थोरों से, चटानों से टकरा रहा है, पर पानी के बहाव को बदल नहीं पा रहा है, जितना अधी कोसिस करता है पानी से लरने की उतना ही दुखी और उतना ही परसान हो रहा है, ये जिंदगी भी ऐस इसे ही बहते पानी की तरह आगे बरती जाएगी। राजा को उस व्यक्ति पर बहुत दे आई। अगर हमारे पास कुछ ज्यादा है और किसी को उसकी जरूरत है तो हमें उसे जरूर देनी चाहिए। तुम भी एक मनुस्य हो और मैं भी एक मनुस्य हूँ और अगर एक मनुस्य दुसरे मनुस्य के पीरा को नहीं समझेगा तो फिरो मनुस्य है ही नहीं। वो एक पसु के समान है इसलिए तुम मेरी रत में आ जाओ मैं तुम्हें तुम्हारी मंजिल तक छोड़ दूँगा। राजा के ऐसा कहने पर वो बुरह ब्यक्ती रत में बैठ गया। जब वो रत चलने लगा तब राजा ने देखा कि इस ब्यक्ती के सर से अभी भी पसीना बह रहा है। तब राजा ने देखा कि उस ब्यक्ती ने लकरियों का गठर अपने सर से उतारा ही नहीं है। राजा न और ने मुझे रत पर बैठाया मेरे लिए यह बहुत ही सोभागी की बात है। मैं अपने लक्रियों का गठर इसका वजन आपके रत पे बिल्कुल भी नहीं आने दूँगा। इस तरह के बात सुनकर उस राजा ने अपना सर पकर लिया। यही कहानी हम सब की है। गीता में भ की कर कुछ भी नहीं सकता, ताकत कुछ भी नहीं है लेकिन इनसान अपना जोर चलाता रहता है। हर इनसान को लगता है कि सब कुछ मैंने संभाल रखा है। मैं अगर कुछ ना करूं तो सब कुछ बरबाद हो जाएगा, सब कुछ खत्म हो जाएगा। जबकि इतनी भी सक्त हमें नहीं है कि हम खुद से एक सांस भी ले सकें इसका भी करता धरता कोई और ही है पर कृती ने ऐसा नियम बना रखा है कि हमारी सांसे अपने आप चलती है अगर सांस लेने का काम हम पर छोड़ दिया जाए तो हम एक दिन भी जिंदा नहीं रहेंगे इधर एक पल के लिए हम सांस लेना भूलें और उधर सामने मौत आ जाएगी और मनुस्य को सोचने की चिंता करने की ऐसी बीमारी है कि वो सिर्फ आज की चिंता नहीं करता बलकि वह अपने आने वाले कल की भी चिंता करता है वह आने वाले 10-20-50 साल अपने बुरापे तक की अपने मरने तक की च हो जाती है क्योंकि किसी बात के चिंता करने में ही उनकी सारी उर्जा नश्ट हो जाती है ये कल जूग है इस जूग में लोग करते कम हैं और सोचते ज्यादा है कल जूग का मनुस से सिर्फ बेर्थ की बाते सोचता रहता है जिससे कुछ करना होता है वो ज्यादा सोचता न या सिर्फ बहाने ही देते रहेंगे कि इस वजह से मैं अपनी जिन्दगी में आगे नहीं बर पा रहा है। इस कारण से मेरी जिन्दगी अच्छी नहीं हो पा रही। अगर मनुस सोचने के बजाए करना सुरू कर दे तो उसके जिन्दगी में कोई भी दूख, कोई भी समस्य अधिक देर तक टीक नहीं सकती। आपके पास दो रास्ते हैं। या तो आपके जीवन में कोई समस्या है तो उसके समधान मिलने में लग जाओ, उसके सलूसन में लग जाओ, अगर आपको वविस्य में आने वाले किसी समस्या का डर है तो उसकी चिन्दा तो आप छोर ही द आपको लगेगा कि आप ब्यर्थ की चिंता करते थे और जिंदगी ने कुछ और ही दिखा दिया एक नगर में एक बहुत ही धनी ब्यक्ती रहता था उसके पास इतना अधिक पैसा था जिसका हिसाब ही नहीं एक दिन उसने अपने सारे आदमियों को बुलाया जो उसका सारा हि कितनी संपती है उन सबका मुझे हिसाब दो मैं जान सकूं कि मेरी कुल संपती कितनी है वे सारे लोग सेठ के संपती का हिसाब किताब रखने वाले हिसाब किताब करने में लग गए उन सभी को सारे संपतियों के हिसाब किताब करने में ही पूरे 10 दिन लग गए 10 दिन के बा कि मेरे पास इतनी अधिक संपती है कि मेरी साथ पिरियां बैट के खाए तब भी खत्म ना हो उन्हें कोई काम करने की जरुवत नहीं होगी तो असेठ रोने लगा सभी हिसाब करताओं ने पूछा कि सेठ जी आप रो की हो रहे हैं आपके पास तो अपार संपती है तब वो सेठ कहने लगा कि आप लोगों ने कहा कि मेरी साथ पिरियां भी बैट कर खाए तब भी संपती खत्म नहीं होगा लेकिन जब उसके बाद आठवी पिरिया आएगी उसका क्या होगा उन्ही के बारे में मैं सोच सोच कर दुखी हो रहा हूँ यहीं आज कल के हर मनुस्य की समस्या है आज सब ठीक है लेकिन कल कुछ गलत ना हो जाए उसकी चिंता में परसान होते जा रहे हैं एक नगर में एक राजा रहता था उसका राजी बहुत बड़ा था मेरे जिन्दगी आगे कैसे चल पाएगी वह राजा इन बेर्थ की चिंताओं में उलजा रहता था एक दिन वह अपने गुरुवर के पास गया और गुरुवर से अपनी चिंता बताई गुरुवर उस राजा का मन समझ गये उन्होंने उस राजा से कहा कि तुम्हारे नगर में एक महिला रहती है तुम उसके पास जाओ उसे बहुत सारा धन और बहुत सारा अनाज दे कर आओ तुम्हें तुम्हारी समस्या का समधान मिल जाएगा वह राजा बहुत सारे हीरे जवरात सोने चांदी लेकर बहुत सारे अनाज लेकर उस महिला के पास गया उसे एसब दान देने के लिए वह राजा उस महिला के घर पहुँचा राजा ने महिला से कहा कि ये सारा धन तुम रख लो इसके बाद तुम्हारा जीवन बरे अराम से कटेगा गुजरेगा उस महिला ने राजा की ये बाते सुनकर ये सारा कुछ लेने से साप मना कर दिया उमहिला राजा से कहने लगी मेरे पास आज खाने के लिए परजापत भोजन है मैं कल के लिए अपने घर में भोजन नहीं रखती मुझे इस्वर पर पूरा भरोसा है जिसने मुझे आज खिलाया है और मुझे कल भी खिलाएंगे क्योंकि जितना मैं संग्रह करूँगी फिर म मुझे उस समान को संभालना परेगा. इस से तो बेहतर है कि जो इस वर मुझे आज तक संभाल रहा है, मैं उसी के भरोसे खुद को जीती रहूं. क्योंकि जो आज तक खीलाते आया है, वो आगे भी खीलाता ही रहेगा. गीता का ग्यान हमें यही सिखाता है. गीता में सिरकृर्ष्ण अरजुन को बार बार यही बात कह रहे हैं, कि हे अरजुन, अपने सारी चिंता एं, अपने मन के सारे बिचार, तुम मुझे सौफ़ दो, मुझे छूर दो, अपने मन को हलका कर दो, क्योंकि चिंता करके तुम सिर्फ दुख प्राप्त कर रहे हो, कर्म में ना लगकर बिचारों में लग जाता है जो ब्यक्ति कर्म में लगा रहेगा उससे चिंता करने का समय ही नहीं मिलेगा और जो ब्यक्ति कर्म का त्याग कर दे वो अपने खाली समय में चिंता ही करता रहेगा तुम अपने आपको कर्म में लगावो जैसे ही अरजुन को स्री कृष्ण ने उसका कर्म याद दिलाया कि तुम्हें अपना कर्म करना है ये सब सोचना विचार करना तुम्हारा धर्म नहीं है तुम्हारा कर्म है अधर्मियों को नास करना जो अन्याय करते हैं, जो अत्याचार करते हैं, उनको नश्ट करना, ना की फालतू की बातों को सोचना, वह तुम्हारा काम नहीं है, तुम दुनिया के भगवान नहीं हो, तुम कुछ नियंतरन नहीं कर सकते, क्योंकि ये जीवन बस बहता जा रहा है, कब हम बच्चे से जव करना परता है, यहां हर इंसान जवान रहना चाहता है, लेकिन फिर भी सब बुरे हो जाते हैं, इस चोटी सी चीज को हम समझ लें, कि ये जिन्दगी बस बहते जा रही है, और हम इसे नियंतरन नहीं कर सकते, बस जो हो रहा है, उससे अपने लिए एक खुसियां और आनंद से भरी एक जिन्दगी हासिल करनी है, और वह जिन्दगी लड़के या चिन्टा करके नहीं बलकि खुसो कर जीनी है, तुम बिना किसी कारण के चिन्टा करते हो, और बेवज़े ही घबराते हो, परसान होते हो, तुम तो आत्मा हो, जिससे ना तो कोई मार सकता है, ना जला गीता में स्री कृष्ण कहते हैं, कि जो मौन को समझ ले, ओ पुजनिय होता है, फिर चाहे ओ मा हो, पतनी हो, प्रेमी हो, या परमेस्वर हो, स्री कृष्ण का कहना है, कि मनुस्य को अपने कर्मों से, संभावित परिनामों से प्राप्त होने वाली, बिजय या पराजय, ला परिबुत बनाती है, दोस्त, वीडियो बहुत लंबा हो भी गया, आगे और भी लंबा हो जाएगा, फिर कभी और जानेंगे, गीता ग्यान के बारे में, दोस्त, यह वीडियो आपके लिए उप्योगी, और अध्यात्मिक ग्यान परदान करने का बस एक प्रयास है, अगर आपके यह वीडियो पसंद आया हो, और आप अगर इस जात्रा के साथ जूरुना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ताकि आप हमारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकें, आपके सुझाओं का हमेसा स्वागत रहेगा, इस वीडि करें